आज मैं आप लोग के साथ सेयर कर रही हूँ 15 अगस्तो 26 जन्वरी पे बनने वाले स्पेसल ट्राइकलर लड्डू की रेसिपी जिसे हम बिना गेज जलाए बिना घी, बिना मावा, बिना कंडेंस मिलके सिर्फ 10 मिरड में फटा फट से बना कर रेडी करेंगे विडियो को एंड तक जरू देखना ताकि आप भी यह परफेक्ट लड्डू बना कर रेडी कर पाईए इस दी आपको हमारी रेसिपीस के विडियो पसंद आते हैं तो विडियो को लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें तो यह इंस्टेंड लड्डू बनाने के लिए हम दो कोटोरी नारेल बुरादा लेते हैं बारिक वाला इससे डेसिकेटेट कोकोनट भी कहा जाता है इसके साथ ही मैंने यहाँ पर आधा कटोरी मतलब वन फोर्थ भाग इसका PCV चीनीड एड़ किया है और आधा कटोरी के बराबर यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर एड़ किया है और इस तरह से इसका डो बनाते जाएंगे तो आपको जो मिल्क लेना है वो रूम टेंपरेचर पर ठंडा लेना है मैंने इसे पहले ही बोईल करके ठंडा कर लिया था गर्म दूद आपको यूज नहीं करना है अधर्वाइस चीनी जादा पानी छोड़ सकती है लड़ू हम एक स्पेसल ओकेशन के लिए बना रहे हैं तो इसे तीन पार्ट में अलग कर देते हैं और इसमें हम तीरंगा कलर मतलब ग्रीन और ओरेंज कलर एड़ करेंगे वाइड तो अल्रड़ी यह रेता है तो वाइड कलर आप चाहे तो एड़ भी कर सकते हैं अधर्व भी बहुती अच्छा कलर आ जाता है अब इस मिक्चर में इस कलर को हम डाल देते हैं और अपनी उंगलियों के सायता से अच्छी तरसे मिक्स कर देते हैं आप चाहे तो इस पुन का यूज भी कर सकते हैं लेकिन हाथों के सायता से यह बहुती अच्छी तरसे मिक्स होता है देख सकते ही कि कितना प्यारा गिरिन और औरेंज कलरा है तो चलिए अब फटा-फट से हम लड्डू बना लेंगे लड्डू बूती कम प्राइस में बनकर रेडी हो जाते हैं यदि बच्छे जीत करते हैं स्कुल में ले जाने के लिए या फिर घर पे आपको बनाना है तो फ आले सारे उसके बाद हातों को अच्छी तरह से दोले उसके बाद दूसरे कलरे के लड्डू बनाए अधर्वास कलर मिजमेच हो सकते हैं और आपके कलर इस तरह से इन्हांस नहीं दिखेंगे तो हमने जो वाइट वाले लड्डू थे हमारे उस पे नारियर बुडादा को लपेट लिया है यह हमारे फटा फट सेफ ट्राइकल एले ड्डू बनकर रेडी है वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज हमें सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा ठैंक्स पोर वोचिंग मिलते हैं अगले व